प्रदेश के मुखे मंतरी जैराम ठाकुन ने प्रदान मंतरी नरंदर मोदी को इस बारे में अवगत भी करवाया है अब केंदर सरकार ने हिमाचल के युवाओं को राहत परदान करने और जो वेक्सिन पहले सबता में केवल दो दिन लगती थी उसे रोज लगाने के आदेश दिये हैं और वेक्सिन का स्टॉक भी हिमाचल पहुचा दिया है अब ये वेक्सिन लगना आरंब हो गई है युवाओं के स्लोट बुक भी होने लगे हैं और सोलन में काफी युवा वेक्सिन लगा रहे हैं वेक्सिन लगाने आये युवाओं ने खुशी जाहिर करते हुए का कि वे लंबे समय से वेक्सिन लगवाना चाहते थे लेकिन वेक्सिन लगवाने के लिए स्लोट बुक नहीं हो रहा था अब जाकर उनका स्लोट बुक हुआ है और उन्हें वैक्सिन लगवा ली है उन्होंने का कि वैक्सिन लगवा कर वे बहुत खुश हैं एक महिला ने इस मौके पर बताया कि उनके परिवार के सभी को वैक्सिन लग चुकी है केवल वे ही वैक्सित से बंद चिती आज उन्होंन से वैक्सिन का वेट कर रहा था तो पहले तो यह पता लगा कि वैक्सिन चाहिद आनी रही है इस वहें से थोड़ा कंफूजन था और अब जब आई है तो उसके लिए स्लोट बुकिंग के लिए बहुत प्रॉब्लम हो रही थी तो मैं लगा था मतलब डाई वे से स्लोट खु हो जाता था तो इस बार इस बार लखी हूं जो इस बार मेरी बुकिंग होगी और मेरा फ़र्स्ट वैक्सिनेशन आज सब्सक्राइशन है एंड हां मेरा फिफ्ट टाइम यह स्लोट बुक हुआ है रेजिस्ट्रेशन बहुत टाइम से करवा रहे थे तो वह विदिन एक सो सेकेंड में वह बंद हो जाता था बुकिंग फुल आती थी तो यह फर्स टाइम मतलब मुझे मेरा हो गया मुझे था कि लगवानी तो है ही तो इसके मैं एक्साइट थी और अभी मुझे ऐसा कुछ फील नहीं हो रहा है कि लगा दी तो काफी टाइम बाद यह स्लोट बुक मैं यही कहना चाहती हूं मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है लगा के और मैं सभी से यही चाहती हूं कि वो भी आगे बढ़के वैक्सिन लगा है और हमारा नंबर आए और आज आया नंबर तोने लगवाई फी समय से इंतिजार कर रही थी मैं तीन बार वैसे तो नही गया था बस हमारे को तो हमने दो तीन दिन पहले बुक करा है और वैक्सिन लगवा के अच्छा लग रहा है